नमस्कार दोस्तों मैं ही मानशू अब सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चनल इसेलिंग यान में दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप फ्लिपकार्ट पर ऑनलाइन सेल करते हैं या फिर करने की सोच रहे हैं तो इस वक्त फ्लिपकार्ट पर कौन से प्रोड़क को सेल करने में सबसे ज़्यादा हम सेलर्स का फाइदा होने वाला है अगर जो मैं प्रोड़क इस वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आप उन प्रोड़क को सेल करोगे उन product को आप Flipkart पर sell करें इससे आपको बहुत जादा benefit होने वाला है तो बिना देरी करें वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको Flipkart के latest update के बारे में बताया था Flipkart ने अब sellers के लिए 0% commission वाली policy ला दी है तो friends उसमें मैंने आपको एक criteria भी बताया था कि अगर आपके जो product है वो 0-300 रुपे तक की range के हैं तब तो आप किसी भी category में sell कर लो उसमें जो commission है वो 0 रहेगा बाकी fixed fee और collection fee और shipping fee लगेगी लेकिन जो commission fee है वो 0 हो जाएगी लेकिन अगर आपके जो product है वो 300-500 की range के हैं तो फिर उस case में कुछ product categories ऐसी है जिसमें commission fee 0 होने वाली है और अगर आपके product 500-1000 के बीच में है तो बहुत limited categories है जिसमें जो आपको commission fee है वो 0 देनी पड़ेगी आपको fixed fee, collection fee, shipping fee इन cases में भी देनी पड़ेगी तो मैं इस वीडियो में आपको वही product recommend करने वाला हूँ जो कि 0-300 में, 300-500 में और 500-1000 में तीनों ये जो price slab है इसमें जो इनका flip card का commission fee है वो 0 होने वाला है और friends flip card ने भी ये जो 500-1000 वाली slab है उसमें मैंने आपको बताया बहुत limited product categories ही select करी है या फिर मैं कहूँ बहुत limited sub-categories ही select करी है तो flip card ने भी वही sub-categories select किये जिनकी demand अब होने वाली है अब क्योंकि गर्भियों का मौसम जाने वाला है और सर्दियों का season शुरू हो चुका है और अभी ये November, December, January, February maximum parts of the country में थंड का मौसम आने वाला है तो आपको जो flip card पर product sell करने हैं वो sell करने है blazer, fabric, jacket, kits thermal, kurta, shrug, sweater, sweatshirt, cardigan, glove, muffler, pullover, shawl, ethnic set, thermal, windsheeter, dupatta, kurty, lehengacholi, sari, coat और poncho तो friends ये कुछ product categories हैं जिसमर आपको अपने product को sell करना है और इन product में से maximum product वही हैं जो कि हम winter season में use करते हैं आप muffler sell कीजी, आप glove sell कीजीए, आप blazer sell कीजीए, आप sweater sell कीजीए, आप cardigan sell कीजीए friends इन product की आप समझ रहे होंगे, वैसे ही demand आने वाली है क्योंकि November, December का month आ गया है और इन product पर flip card आप से एक भी रुपा as a commission charge नहीं करने वाला आप ये मानिये, for example, अगर कोई product आप पहले 800 रुपे का sell करते थे और 800 पे अगर flip card 15% commission लेता था, तो 800 पे 120 रुपीज flip card का commission जो पहले होता था, वो अब 0 हो गया है तो 120 रुपीज का आपको benefit मिलने वाला है, तो ऐसा मत कीजेगा कि 120 benefit आप अपने end पर ही रख ले, 120 का जो benefit मिलने वाला है उसमें आप 60 रुपीज का benefit खुद रखें, और 60 रुपीज अपने price को सस्ता कर दें, मतलब 740 के आसपास उस product की range को कर दें, जिससे कि आपका भी benefit भढ़ जाए और customer का भी benefit भढ़ जाए इससे आपको अच्छी खासी sale इन product में रिसीव होगी और आपका profit भी भढ़ जाएगा तो friends, यह सभी sub-categories मैंने इस वीडियो के description में भी mention कर दी हैं और आपसे request है कि एक बार आप अपने end पर देखें इने और जिस भी product को source करके sell कर सकते हैं, आप उसे definitely sell कीजिए बलाई आप इन product के seller नहीं है, लेकिन flipcard का पहली बार ऐसा 0% commission fee वाला structure आया है तो एक बहुती सुनहरा मौका है, जिसमें आप try कीजिए अगर कहीं से भी product source कर सकते हो बलाई आप एक दो product ही try कर सकते हो, लेकिन try जरूर कीजिएगा और अगर आप नई seller है, तो आप बहुत बर मुझे comment में और instagram पर भी पूछते थे कि कौन से product से हम शुरुआत करें, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इन product से शुरू कीजिए जो मैंने अभी आपको वीडियो में बताए हैं यह जो सभी categories बताई हैं आपको बताई दी वो आपको वीडियो के description में मिल जाएगी तो आप जाकर देख सकते हैं बाकी एक बात ध्यान रखेगा कि सिर्फ commission fee 0 होई है collection fee और fixed fee जैसे पहले लगा करती थी वैसे अभी भी लगेगी लेकिन commission fee 0 होने से भी काफी फरक आएगा आपकी pricing में तो बस इस वीडियो में मुझे इतना ही बताना था और इन सब categories के बारे में बताना था आपको जरूर sell करना है इन मैंसे किसी भी category में तो बस इस वीडियो में इतना ही छोटी से information देनी थी जिसमें मुझे आपको बताना था कि एक बहुत ही अच्छा मौका है अगर आप इन product में sell करते हो तो आप भी ज़्यादा अनकर पाओगे और customer आपकी sale भी बहुत ज़्यादा आने वाली है वीडियो अगर आपको अच्छी लगी और helpful रही हो तो इस वीडियो को like कर दीजेगा अपने friends और family की साथ ये वीडियो जरूर share कीजेगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और पहली बार आयो तो इस चैनल को subscribe कर दीजेगा क्योंकि मैं ऐसी ही online selling से जोड़ी वीडियो अपनी चैनल पर लाते रहता हूँ फिलाल अभी के लिए मैं चलता हूँ Thank you